नमस्कार बागवान भाइयों, मैं Ramesh Kumar, मैं आज आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं और आप सब लोग पर कुशल मंगल होंगे। और दोस्तों, मैं मैं आज आपको जिस विषय पर बातचीत करना चाहता हूं वो विषय यह है कि जो स्कैब का हमला काफ़ी ज़्यादा हो रहा है और स्कैब किन दवाइयों का यूज़ कर सकते हैं और कौन कौन सी कर सकते हैं। और तो दोस्तों, सबसे पहले जो स्कैब अर्थात जितनी भी बीमारियां हैं वो हमेशा मौसम के असंतुलन पर फैलती है। जैसे कभी अधिक नमी और अधिक सूखा और अधिक धूप लगने के कारण जो पेड़ों को नुकसान पहुंचता है, पत्तियों को, पेड़ पेड़ उस तरह से मैनेज नहीं कर पाता है जिस तरह से पेड़ पत्तियां उस हिसाब से मैनेज नहीं कर पाती है मौसम के अनुसार। तो जब इस तरह की अस्थिरता मौसम में आती है तब तभी बीमारियां उत्पन्न होती है। उन बीमारियों के लिए जो जो स्कैब के लिए हमें जो छिड़काव करने हैं उनके बारे में बताना चाहूँगा। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि उनके लक्षण मैं आपको वीडियो में दिखाने भी जा रहा हूँ। और दोस्तों, जो स्कैब है वो फलों में भी लगती है और पत्तों में भी लगती है। और दोस्तों, स्कैब पत्तों में भी लगती है और फलों में भी लगती है और उसका इलाज हमें समय समय पर छिड़काव करना होता है। तो दोस्तों, जो यदि किसी बागवान के भाई के बगीचे में यह बीमारी पहुंच चुकी है और दस्तक दे चुकी है तो जो आगे से आगे फैलती जाती है, इसलिए हमें चाहिए कि उस उस पर इन चीज़ों का छिड़काव करें। सबसे बढ़िया दवाई स्कैब के लिए डोडिन है, जिसमें आपका नूर आता है, तोहफा आता है और सिलेट आता है, हिमडीन आता है। इस तरह के जो आपके डोडिन भी, पर डोडिन के लिए आपको सिर्फ यही ध्यान रखना है कि यदि ऊपर से बहुत सूखा है तब आप, या टेम्परेचर काफ़ी बढ़ चुका है तब इसे नहीं कर सकते आप। और उसके बाद डोडिन की जो डोडिन की जो रेशो रहेगी, डोडिन की रेशो रहेगी डेढ़ सौ ग्राम प्रति दो सौ लीटर। और उसके बाद हम चलते हैं माइक्रोबुटानिल की ओर, इसे भी हम अस्सी ग्राम प्रति दो सौ लीटर पानी में घोल के छिड़काव कर सकते हैं। इनके जो बाज़ार में प्रोडक्ट मिलते हैं वो मिलते हैं सिस्टन, बून इंडेक्स और ग्रेपल आदि।
मैनकोजेब भी आप कर सकते हैं। मैनकोजेब, सिर्फ मैनकोजेब से एक दिक्कत आपके रह सकती है, रेस्टिंग की दिक्कत आ सकती है, क्योंकि अब जैसे नमी वाला महीना चल रहा है तो रेस्टिंग की दिक्कत कर सकता है। बाकी आप मैनकोजेब भी कर सकते हैं 600 ग्राम प्रति 200 लीटर, जबकि यह बैन भी हो चुका है, परंतु अभी मार्केट में आपको मिल रहा है। इस साल आप इसे कर सकते हैं और इसमें आप मैनकोजेब से कोई भी किसी भी ब्रांड से अछूता नहीं है। डाइथिन एम पैंतालीस, इंडोफिल एम पैंतालीस आदि आदि बहुत सारे प्रोडक्ट डाइथिन के मिलते हैं। और उसके बाद आप प्रीपोनिब 600 ग्राम प्रति 200 लीटर भी डाल सकते हैं। इसमें एंट्राकॉल, अर्केल कर सकते हैं। इंडोफिल जेड अठहत्तर भी आप कर सकते हैं। यदि आप आपके आसपास ये दवाई भी उपलब्ध नहीं है तो आप इंडोफिल जेड अठहत्तर भी कर सकते हैं। और यदि इंडोफिल जेड अठहत्तर की रेशो भी आपकी 600 ग्राम प्रति 200 लीटर ही रहेगी। रासायनिक नाम जिनेव है और इंडोफिल जेड अठहत्तर आपको बाज़ार में कहीं भी मिल जाएगा और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। टिराम प्लस प्लाइक्लोस्ट्रोबिन भी कर सकते हैं, जो केकेवरियो टॉप के रूप में मार्केट में आता है। इसकी रेशो रहेगी 300 ग्राम प्रति 200 लीटर पानी में आप इसे घोल सकते हैं। और उसके बाद टेबुकोनाजोल प्लस कैप्टान 500 एम एल प्रति 200 लीटर, यानी कि इसका नाम शमीर है, शमीर नाम से मार्केट में मिलेगा और अडामा कंपनी का यह भी बहुत अच्छा प्रोडक्ट है स्कैब को रोकने के लिए। और यदि आपके पास अभी यह भी उपलब्ध नहीं हो सकता तो आप टेबुकोनाजोल प्लस ट्राइप्लोक्रिस्ट्रोबिन भी कर सकते हैं, जो मार्केट में नेटिवो के रूप में आता है। तो दोस्तों, इसकी रेशो रहेगी 80 ग्राम प्रति 200 लीटर। तो दोस्तों, आप मुझे यह ज़रूर बताएँ कि आपको यह वीडियो कैसी लगी और कमेंट में ज़रूर लिखें कि आप अगली वीडियो किस चीज़ के बारे में देखना चाहते हैं। मैं समय समय पर आपको मौसम और बीमारी के अनुसार आपको वीडियो बनाता रहता हूँ और ताकि मैं आप, मेरा मनोबल भी बढ़ सके। यदि आप मुझे कमेंट और मुझे अच्छा लगता है, चाहे वो अच्छा कमेंट है चाहे बुरा कमेंट है, मुझे अच्छा लगता है कि मेरे वीडियो बनाने का कोई उद्देश्य जो है वो काफ़ी पूर्ण हो रहा है। और इसके साथ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें और बेल का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि तभी आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहेगी। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान, जय बाग।
हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी दबाएँ आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए।